डीप फिस्ट का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है हमारे भाई पोको के F4 device के लिए। और पहले जो अपडेट आया था एंड्रॉयड थर्टीन का पहला, उसमें कस्टमाइजेशन के नाम पे कुछ भी देखने को नहीं मिला था। बट इस बार काफ़ी कुछ चीज़ें ऐड कर दी गई है और स्पेशली यहाँ पे Face unlock भी ऐड हो चुका है। लेकिन क्या ये यूज करने लायक है या नहीं, इससे रिलेटेड आपको आज के इस वीडियो में सारी जानकारी मिलेगी, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए रेगुलर तो मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अबाउट पेज की बात करें तो यहाँ पे एंड्रॉयड थर्टीन आपको देखने को मिलता है, जो कि ऑफिशियल अपडेट है। यहाँ पे हमारे मेंटेनर का नेम आपको देखने को मिलेगा और फाइव यहाँ पे नवंबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। मॉर्फ का कर्नल यूज किया गया है। लिनक्स आपको यहाँ पे इन्फोर्सिंग देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो नेप बार का बटन है ना, ये हल्का सा ऊपर की ओर देखने को मिला है, जबकि बाकी अदर में इतना ज़्यादा गैप मुझे I think नहीं दिखाई देता था। साथ ही साथ यहाँ पे आपको रेडियो इन्फॉर्मेशन भी देखने को मिलता है, जो कि अबाउट में ही ऐड कर दिया गया है, तो ये भी चेंज आपको नज़र आएगा। सिस्टम के अंदर आपको देखने को मिलता है रीसेट और मल्टीपल अकाउंट, और यहाँ पे भाई एंड्रॉयड थर्टीन के सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं रिपीट नहीं करूँगा, लेकिन हाँ जो मिसिंग रहेंगे वो बता दूंगा। इसका अपडेटर मिलता है जहाँ पे आप अपडेट चेक कर पाओगे कि है या नहीं। उसके बाद यहाँ पे जेस्चर एंड मोशन के कई सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये सारी चीज़ें जो कि कॉमन होती है आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे अभी तक भाई पर ऐप लैंग्वेज सपोर्ट में सभी ऐप्स का सपोर्ट आया नहीं है, और यहाँ पे तो भाई एक भी दिखाई नहीं दे रहा, जबकि किसी किसी में चार पाँच तो रहते ही रहते हैं। बाकी digital wellbeing, safety, emergency, privacy same है। सिक्योरिटी के अंदर जिसका हमें वेट था, और जैसा मैंने कहा था कि सबसे पहले हमारा पिक्सल लेकर आएगा, उसके बाद सभी में मिलेगा, तो यहाँ पे Face unlock आ चुका है। अब रही बात इसकी वर्किंग और नॉन वर्किंग की, तो यहाँ पे आप देखो कि मैं अगर जैसे ही सामने आता हूँ तो यह अनलॉक हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा अनलॉकिंग वर्किंग है, Face unlock अच्छे से काम कर रहा है, आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाला। साथ ही साथ यहाँ पे स्क्रैम्बल लेआउट देखने को मिल जाता है, जो कि सिक्योरिटी में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आपका लाता है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि डिवाइस इनक्रिप्टेड है, तो ये भी चीज़ सही है। वॉलपेपर एंड स्टाइल, जहाँ पे आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं, और साथ साथ यहाँ पे ग्रिड का भी ऑप्शन दे दिया गया है, और यहाँ पे फॉन्ट का भी, जो कि दो एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं। और डिफ़ॉल्ट इसके खुद के ही वॉलपेपर कलेक्शन मिलते हैं, बाकी आप अलग से जो डाल लेना। और ये जो वॉलपेपर है ना, I know that कि बहुत सारे लोग डिमांड करने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए ही तो मैंने अप्लाई किया है, तो आप इसे telegram से निकाल लेना, ठीक है। इसके बाद आपको देखने को मिलता है यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस और लाइव डिस्प्ले वगैरह, जहाँ पे ये सारे फीचर्स आपके वर्किंग रहते हैं, इनमें आपको कोई भी दिक्कत है जो नहीं आती, तो आप इनका बेनिफिट ले पाओगे। लॉक के अंदर वही सारे कॉमन सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, और यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा भी आपको नजर आते हैं। और ये जो एम्बिएंट डिस्प्ले ये फिलहाल काम नहीं कर रहा, ये एक इसका इकलौता भी बग देखने को मिला है जो कि नॉन वर्किंग है। उसके बाद यहाँ पे टाइम आउट, डार्क मोड, यहाँ पे फॉन्ट्स वगैरह स्मॉल एंड लार्ज करने का ऑप्शन, रिफ्रेश रेट वगैरह, एक्सीडेंटल कट, और यहाँ पे डिसेबल इनलैंड स्कैप, और यहाँ पे पर ऐप रिफ्रेश रेट भी आपको मिलेगा। और ब्राइटनेस से रिलेटेड भी ऑप्शन है, और ये जो ऑप्शन था यहाँ पे आपका वर्किंग है, लेकिन वहीं पे अगर हम जाते हैं अपने जो कि नोटिफिकेशन के अंदर है तो यहाँ से ये वर्किंग नहीं रहता, यानी यहाँ से वर्किंग नहीं है और उधर से वर्किंग है। तो भाई एक तरीके से समझ लो कि आप इसे इग्नोर कर सकते हो, ये बग कोई है नहीं, क्योंकि दूसरे जगह से आप एक्सेस कर पा रहे हो। बट उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट टाइम फिक्स कर दिया जाएगा। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है साउंड एंड वाइब्रेट, जहाँ पे आपको मी साउंड देखने को मिलता है और मीडिया कंट्रोल वगैरह भी, यानी आपके साउंड के तो मज़े ही मज़े हो जाएंगे। यहाँ पे वॉल्यूम स्टेप देखने को मिलता है और एडिशनल सेटिंग, जहाँ पे आप कुछ साउंड इफेक्ट्स वगैरह है जो ऑन ऑफ कर सकते हो सिस्टम वाले। उसके बाद यहाँ पे mute media volume on silent, ये भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा और बाकी वही सारे चीज़ें। तो थोड़ा बहुत तो कुछ एक्स्ट्रा आपको मिलता है साउंड के प्रोफाइल में। बैटरी के अंदर ये प्रोफाइल दिया गया है जो कि आप पे काफ़ी काम आएगा अगर आप गेमिंग वगैरह करते हो और आपको थोड़ा हैवी परफॉर्मेंस चाहिए तो। उसके बाद यहाँ पे battery optimisation, block sensor, temperature और भी चीज़ें यहाँ पे नज़र आती है। अब आता है इसका कस्टमाइजेशन, जहाँ पे मिसलेनियस के अंदर आपको लोगो का ऑप्शन मिल जाता है, स्टेटस बार लायरिक का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, फोर जी वोल्टी का आइकन आपको मिल जाते हैं। अनदर यहाँ पे आपको ट्रैफिक इंडक्टर वगैरह देखने को मिल जाता है जो कि आप यूज कर पाओगे। और स्टेटस बार पे आपको देखने को मिलते हैं आइटम्स एंड हाइड, क्लॉक का सेटिंग और बैटरी का सेटिंग। अनदर यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, रीट्रैकर का, लैंडस्केप वगैरह का और लेआउट वगैरह आपको यहाँ पे कंट्रोल है जो कर सकते हो और थोड़े बहुत एनिमेशंस वगैरह भी। यहाँ पे लॉक स्क्रीन ई वाई, जहाँ पे आप हाई टेम्परेचर वगैरह लगा सकते हो और यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन और एज लाइट भी देखने को मिलेगा। आते हैं लास्ट जो कि सिस्टम है, तो जनरल के अंदर ऑनलाइन वॉलपेपर जूम इफेक्ट दिया गया है। कस्टमाइजेशन के नाम पे थोड़े बहुत आइकन पैक के सपोर्ट मिल जाते हैं और फॉन्ट्स वगैरह के, लेकिन यहाँ पे मोनेट का एडवांस वाला सेटिंग आपको नज़र नहीं आता। प्लस के अंदर वही इक्वाइजर से रिलेटेड इफेक्ट्स वगैरह आपको मिलेंगे जो कि आप कस्टमाइज कर पाओगे। तो कई सारे फीचर्स तो ऐड हो चुके हैं, लेकिन अभी बहुत सारे फीचर्स ऐड होने हैं जो अभी बाकी है। बाकी हम आते हैं अपने क्यूएस के ऊपर, तो एंड्रॉयड 13 का सारा फीचर्स आपको मिलेगा। पर ऐप लैंग्वेज सपोर्ट तो आपको अभी नहीं मिल रहा है, लेकिन हाँ जितने ऐप्स बैकग्राउंड में रन कर रहे हैं उसे भी आप यहाँ पे चेकआउट कर पाओगे। और सब कुछ यहाँ पे आपको वाइट देखने को मिलता है और एडवांस बूट मेनू भी आपको देखने को मिलेगा। बाय डिफॉल्ट लॉन्चर हर बार की तरह यहाँ पे डिफरेंट ही हमें नज़र आता है और वही चीज़ आपको यहाँ पे अभी भी देखने को मिल जाती है, जिसमें कुछ ऑप्शंस वगैरह भी दिए गए हैं जो कि आप यूज कर पाओगे। कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे हो ना, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे मिलेगी जो कि आपके साथ काम आ सकती है अगर आप इसे यूज करना चाहते हो तो। अदरवाइज जस्ट आप इसे इग्नोर भी है जो कर सकते हो। तो आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे जो लेआउट देखने को मिल रहा है और यहाँ पे अब बार थोड़ा बड़ा हो चुका है। तो ये सारी चीज़ आप कस्टमाइजेशन है जो कर पाओगे। बाकी किल ऐप का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है जो कि आप देख पा रहे हो, और कोई थर्ड पार्टी ऐप है ना तो उसे अनइंस्टॉल करने का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। और किसी भी ऐप के अगर हम यहाँ पे अबाउट पे जाते हैं, फॉर एग्जांपल हम क्रोम के अबाउट पे जाते हैं, तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है पिक्चर, अननोन और बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको इसका है जो भाई पॉज करने का भी ऑप्शन मिलता है ताकि वो बैकग्राउंड में रन ना करे। और आजकल जितने भी फ़ोन आ रहे हैं सभी में इसी टाइप का आपको कैमरा देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मैंने लेआउट चेंज किया ना, इसलिए यहाँ पे थोड़ा और टाइप का आपको फील दिखाई दे रहा होगा क्योंकि यहाँ पे नीचे से ये बटन आ चुके हैं। तो आप चाहो तो चीकेम वगैरह है जो डाल लेना। अब बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की कि परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है। तो बाय डिफॉल्ट आपको इतनी एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं जिसमें आपको डॉल्बी भी नजर आ रहा है, यानी भाई डबल मजा आपको मिलने वाला है। एक तो मी साउंड इफेक्ट है ही और साथ साथ आपको यहाँ पे डॉल्बी का भी जो बेनिफिट है जो मिल जाता है। तो और क्या चाहिए भाई, मजे ही मजे यहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे फोटो स्टोरेज आपको अनलिमिटेड मिलेगा गूगल वाला, जो कि एडवांटेज है आपके लिए। साथ ही साथ यहाँ पे एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है। चार्जिंग फोर मिनट में ट्वेल्व परसेंट जाता है और थर्टी थ्री मिनट में फिफ्टी फाइव जाता है, यानी फुल्ली चार्जिंग यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है, आपको दिक्कत नहीं आने वाली। अनदर यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पे मैंने लेफ्ट किया था और जब मैंने मॉर्निंग में चेक किया तो ये आता है 98, यानी फुल नाइट में टू परसेंट का बैटरी ड्रॉप हो रहा है, तो इसके मामले में भी सही है। और सिम कार्ड यहाँ पे डाला हुआ है, क्योंकि आजकल रिसेंटली जितने भी मैंने रोम चेक किए हैं सभी में काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रॉप होते हैं, बट यहाँ पे दो परसेंट है नॉर्मल टाइप का। सीपीयू टोटल हंड्रेड पे डालने के बाद चेक किया तो ये है नॉर्मल तरीके का, जो कि 89 गया है और ये भी काफ़ी बेहतरीन हमें देखने को मिल जाता है। अनदर यहाँ पे अनटूटू भी काफ़ी अच्छा है कस्टम रोम के हिसाब से, और MIUI से तो थोड़ा सा और बेटर होना चाहिए था। अनदर फिर से मैंने यहाँ पे बैटरी ड्रॉप चेक किया है क्योंकि ये दो दिनों से डाला हुआ है, तो ये है 77 और मॉर्निंग में चेक किया तो ये आता है 74। तो इस बार थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि कोई खास ज़्यादा नहीं है, तो बैटरी यहाँ पे मैं कहूँगा कि भाई सही रहने वाला है। और जो आपका गेमिंग होगा वो आपका सिक्सटी एफ पी एस पे होगा। यहाँ पे अनलॉक नहीं किया गया और नई अनलॉकिंग से रिलेटेड कोई सेटिंग देखने को मिला, लेकिन जब इसका खुद का सारा सेटिंग आ जाएगा तब आपको नाइन्टी एफ पी एस मिल जाएगा। लेकिन अभी भी जो रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं उसके हिसाब से आपका गेमिंग काफ़ी सही होगा। और ये है यहाँ पे इसका गेमिंग प्रोफाइल यूज करने के बाद जो बूस्ट आप देख पा रहे हो 92 जा चुका है, तो ज़्यादा तो बूस्ट नहीं हुआ, लेकिन हाँ पहले वाला भी ज़्यादा डाउन नहीं था, तो काफ़ी अच्छा मैं यहाँ पे रिजल्ट कहने वाला हूँ। जहाँ पे आप देखो मैक्स एवरेज मिनिमम कितना हायर स्कोर यहाँ पे शो किया है, जो कि आपके गेमिंग में चार चांद लगाने वाला है। तो ये टोटल आपको है जो यहाँ पे रिजल्ट है जो देखने को मिलते हैं, जो कि आई होप कि आपको पसंद आने वाला है। साथ साथ एल वन के साथ साथ डिवाइस सर्टिफाइड रहेगा, यानी भाई आप बैंकिंग के ऐप वगैरह है जो यहाँ पे यूज कर पाओगे, कोई भी दिक्कत है जो नहीं आने वाला। और रही बात इसका इंस्टॉलेशन, तो इंस्टॉलेशन गाइड वही पहले जैसा ही होने वाला है, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से आप इसे डाउनलोड करके यूज कर पाओगे। और रही बात मेरी रिकमेंडेशन, क्या इसे यूज करना चाहिए या नहीं, तो जो कुछ भी मैंने यहाँ पे दिखाया है सब कुछ काफ़ी अच्छे खासे और प्लस पॉइंट देखने को मिले हैं, तो आप इसे रिकमेंडेड कर सकते हो। लेकिन आपके पास ऑलरेडी कोई अच्छा खासा रोम है जो कि आपको अच्छा सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है, तो आप उसी पर स्टे कर सकते हो, यह डिसीजन आपका होगा। क्योंकि यहाँ पे जो कुछ भी था एडवांटेज वो सब कुछ मैंने आपको शो कर दिया, अब मर्जी आपकी होने वाली है। और पसंद आया तो यार लाइक कर देना जरूर, और चैनल के सपोर्ट एंड ग्रो के लिए शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। Thanks for watching, bye bye.